तो गाइस क्या अगर आप मेरे Android tv की स्क्रीन पे देखो तो आप इजीली देख सकते हैं मैंने इसमें jio tv को इंस्टॉल कर रखा है और मैं आपको भी लाइव प्रूफ दिखाता हूँ चला के। तो मैं इसको कंट्रोल कर रहा हूँ यार फोन से, जो माउस पॉइंट माउस का जो आता है टॉगल उससे। तो मैंने अभी इस पर क्लिक करा, यहाँ पे हम बड़ी स्क्रीन भी कर सकते हैं। अभी देखो बिल्कुल रियल है यार, ये मैं कोई भी आपको गलत चीज़ नहीं बता रहा। तो अभी देखो हम चाहे तो इसको छोटा कर सकते हैं, अभी मैं यहाँ से इसको कर देता हूँ। उसके बाद मैं चाहूँ तो दूसरे चैनल को भी यहाँ पे ऑपरेट कर सकता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे सोनी चैनल पे करा। तो चलो हम आज तक चला के दिखा देता हूँ आपको। आज तक पे मैंने अभी क्लिक कर दिया है, तो अभी हम इसको यहाँ से स्क्रीन को बड़ी भी कर सकते हैं। इसको म्यूट कर लेते हैं क्योंकि कॉपीराइट का इशू हो सकता है। तो यार बिल्कुल ईजिली चल जाएगा, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। मैं आपको पूरा प्रोसेस समझाने वाला हूँ। आप देख सकते हो मैंने इसमें यार पिकासो भी इंस्टॉल कर रखा है। तो अभी मैं आपको फुल प्रोसेस बताऊंगा कैसे हमें स्टार्टिंग से इसको डाउनलोड करना है और साथ ही में इसको कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे हम इसको मोबाइल से कंट्रोल करने वाले हैं। तो फटाफट से यार बने रहो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि एक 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 स्टेप यार काफ़ी ज़्यादा जो है अपना वो ज़रूरी है, तो ताकि आपको बिल्कुल भी दिक्कत ना आए। तो यार सबसे पहले आपको क्या कर लेना है यार, अभी एक गूगल ड्राइव की लिंक होगी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आपको यार वो ओपन कर लेनी है। उसके बाद कुछ ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा, यहाँ पे लिखा होगा नो प्रीव्यू अवेलेबल। तो आपको यार ऊपर जो डाउनलोड का साइन है ना, इस पर हम डाउनलोड के साइन पे हम इस पर क्लिक करेंगे ऐसे। तो इस पर क्लिक करने के बाद थोड़ी सी ये लोडिंग लेगा, तो आप इसको थोड़ा सा टाइम देना है क्योंकि ये जो ऐप है ये गूगल ड्राइव से आपको ईजिली मिल जाएगा। तो वहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे देखो ऑप्शन है यहाँ पे गूगल ड्राइव, तो यहाँ पे देखो आ चुका है, यहाँ पे यहाँ पे आया download anyway Jio TV on M I TV और Android tv. तो अभी यार मैं डाउनलोड एनीवे पे यहाँ पे क्लिक कर दूंगा। उसके बाद आप देखो इस पर क्लिक कर देते हैं हम, ये फिर आपके फ़ोन में ईजिली जो है वो डाउनलोड हो जाएगी ये फाइल। तो इसको आप डाउनलोड होने देना, फिर मैं आपको नेक्स्ट प्रोसेस बताऊंगा कि हमें क्या करना है। देखो यहाँ पे अभी आ चुका है डाउनलोड फाइल अगेन, तो हम डाउनलोड अगेन पे क्लिक कर दूंगा। अब यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है फाइल, तो आपको फ़ोन में इसको ओपन नहीं करना। मैं आपको नेक्स्ट प्रोसेस दिखाता हूँ हमें क्या करना है। तो ये एक ऐप है यार सेंड फाइल टू टीवी, इसको हमने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। साथ ही में यार हमें अपने इसको Android tv में भी इंस्टॉल कर लेना है। तो अभी मेरे Android tv में इंस्टॉल हो चुका है, मैं इसको यहाँ से ओपन कर देता हूँ। फ़ोन में मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया था, तो मैं फ़ोन में भी इसको ओपन कर लेता हूँ। तो कुछ ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा आपको, जो नीचे यहाँ पे एरो पे क्लिक कर देना, क्योंकि सारा प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूँ। तो अभी मैं डन कर देता हूँ यहाँ पे, और जो अपना एक्सेस है उसको अलो कर देना दोनों चीज़ में, फ़ोन में भी और इसमें भी, टीवी में। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद ऐसे कुछ आपके फ़ोन में इंटरफेस आएगा, टीवी में जो आएगा आपको उससे बैक कर देना, मेन स्क्रीन पे आ जाना, कोई दिक्कत नहीं है। और वाईफाई से कनेक्ट रखना है यार, जो अपना फ़ोन है ये भी वाईफाई से कनेक्ट होना चाहिए और टीवी भी। तो मैं अभी यार इस पर सेंड पे क्लिक करता हूँ। सेंड पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे डाउनलोड आ चुका है। तो मैंने जो भी फाइल डाउनलोड करी थी देखो, तो बाकी दूसरी फाइल है दो मिनट अगो, तो मैंने अभी दो मिनट पहले फाइल डाउनलोड करके दिखाई थी आपको लाइव। तो इस पर मैं अभी क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे जो मेरा टीवी का है वो दिखा रहा है, तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। तो टीवी में देखो ये अपने आप ट्रांसफ़र हो रही है। तो ये सबसे ईजिएस्ट जो वे मैं आपको वो दिखाऊंगा यार, एक भी पार्ट स्किप मत करना क्योंकि सारी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अभी देखो यहाँ पे ट्रांसफ़र हो चुकी है, तो अभी मैं इस पर नीचे क्लिक कर देता हूँ।
तो अभी यार हम इस पर क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आ चुका है, अभी हम ओपन पे क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे देखो आपके में भी सेम यही दिखाएगा, क्योंकि स्टार्टिंग में क्या होता है जो अननोन सोर्सेज से जो होता है ना वो ब्लॉक होता है हर ऐप का। तो हम इस पर क्या करेंगे, हम शो सेटिंग पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे जाने के बाद आपको यहाँ पे यार सेंड फाइल्स टू टीवी का जो है इसको अननोन जो अननोन ऐप जो इंस्टॉलेशन है इसको ऑन कर देना, फिर बैक जाना, फिर उसके बाद आप दोबारा इस पर इंस्टॉल पे क्लिक करना। यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आ चुका है, यहाँ पे ओपन पे हम क्लिक कर देंगे। ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा आपको jio tv का। नीचे यहाँ पे इंस्टॉल पे हम क्लिक कर देते हैं, जो अपना ऐप है वो इंस्टॉल हो रहा अभी इसको होने देते हैं। तो ये सबसे यार मैं आपको ईजीएस्ट वे दिखाऊंगा। मैंने पहले भी एक यार jio tv की जो अपनी ये वीडियो डाली थी अराउंड चार पाँच महीने पहले, तो उस पर अराउंड फिफ्टी थाउजेंड लोगों ने वो देखी थी। तो काफ़ी लोगों को यार फुल स्क्रीन में दिक्कत आ रही थी, तो इसलिए मैंने वीडियो बनाई स्पेशली कि आप ईजिली फुल स्क्रीन करके इसको ईजिली इंजॉय कर सको। बाकी यार अगर आपको यहाँ तक वीडियो पसंद आ रही है और हेल्पफुल लग रही है तो यार सब्सक्राइब के बटन को भी फटाफट से दबा देना और वीडियो को लाइक करना और यार कमेंट करके जरूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी। तो यार अभी आगे बनते हैं वीडियो में हम। यहाँ पे देखो डन का ऑप्शन आ चुका, ओपन का ऑप्शन आ चुका, तो यहाँ पे आप डन कर देना। तो उसके बाद हम बैक चले जाएंगे बिल्कुल जो मेन स्क्रीन अपनी उस पर। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे देखो अभी ऐप यहाँ पे दिख नहीं रहा, तो हमें क्या करना है, ऐड टू फेवरेट्स इस वाले पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे अपना ऐड यहाँ से ऐप हो जाएगा। तो यहाँ से आप इजीली ऐप को इस रिमोट से ही हम ओपन करते हैं। तो अभी यार ये मत सोचना प्रोसेस खत्म हो गया, क्योंकि अभी फ़ोन से हमारा एक जो माउस टॉगल वाला वो ऑप्शन रहता है वो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, वरना फुल स्क्रीन नहीं होती। तो अभी मैं अलो कर देता हूँ, तो ये डिवाइस लोकेशन को भी अलो कर देता हूँ, फोटो मीडिया सब कुछ हम अलो कर देंगे। यहाँ पे हमारा जो ऐप है वो हो चुका है। अभी देखो आपको क्या कर लेना है यार, ये यहाँ पे जियो यूज़र पे अभी स्टार्टिंग में आपको थोड़ा वाइट वाइट सा मिलेगा ये, तो यहाँ पे आपको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है लॉगिन करने में, लेकिन आपको क्या करना है ओ टी पी यूज़र पे आप यहाँ पे ओके कर देना। फिर यहाँ पे नीचे मोबाइल यूज़र पे यहाँ पे क्लिक अपना नंबर वगैरह वो डाल देना और फिर आपको लॉगिन कर लेना। तो फटाफट से मैं लॉगिन कर लेता हूँ, फिर आपको अगला प्रोसेस दिखाता हूँ कि हमें आगे क्या करना है।
तो गाइस मैंने यार
सक्सेसफुल लॉगिन कर लिया, यहाँ पे आप देख रहे होगे यहाँ पे आ चुका है, लेकिन ये रिमोट से कंट्रोल नहीं हो पाएगा। तो इसको कैसे कंट्रोल करना है उसके लिए यार ये जो हमारा एक ऐप है, मैं आपको जो फ़ोन में दिखा रहा हूँ आपको इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। ये है serverless Bluetooth keyboard and mouse for P C slash phone. तो आपको ना इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना और इस ऐप से आप कैसे कनेक्ट कर सकते हो अपने जो है Android tv उससे, तो अब मैं आपको वो बताता हूँ कैसे हम उसको कनेक्ट करेंगे। तो गाइस जो हमारा यार ऐप था वो फाइनली इंस्टॉल हो चुका है, सर जो अपना सर्वरलेस ब्लूटूथ कीबोर्ड है, तो इसको भी हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद देखो यहाँ पे ऐसा कुछ ऑप्शन आएगा, तो आप सेट ऑफ रिमोट डिवाइस पर क्लिक कर देना। तो ये तो अलग डिवाइस है, तो मैं यहाँ पे न्यू डिवाइस पर क्लिक करता हूँ। तो यार सर्च डिवाइस यहाँ पे करते हैं हम। तो काफ़ी बार क्या होता है कि जो हमारा मोबाइल मतलब कि मोबाइल से हम ब्लूटूथ कनेक्ट करते हैं ना, तो ये शो नहीं करता। तो आपको क्या कर लेना है, आपको मोबाइल की जो ब्लूटूथ की सेटिंग है उसको ओपन कर लेना है। तो मैं आपको साथ ही साथ दिखाता हूँ यार आपको क्या करना है। अब जैसे मोबाइल कनेक्शन में सेटिंग में गया, यहाँ पे जो अपना ब्लूटूथ है वो, तो यहाँ पे अभी देखो अवेलेबल डिवाइस में ही नहीं दिखा रहा, तो मैं अभी सर्चिंग चल रहा है, अभी इसको सर्च होने देता हूँ। अब देखो यहाँ पे नीचे आ गया ये एस डब्ल्यू टी वी, तो ये हमारा Android tv है, इस पर मैं अभी क्लिक कर दूंगा।
इस पर क्लिक करने के बाद यार यहाँ पे अभी पेयरिंग का प्रोसेस चल रहा है, तो अभी थोड़ा सा ये टाइम लेगा, इसको होने देते हैं। अभी देखो यहाँ पे आ चुका है, यहाँ पे मैंने ओके कर दिया, ऊपर से भी मैंने इसको पेयर कर दिया है, तो ये डन हो चुका है। तो यहाँ पे कनेक्ट हो गया है देखो फाइनली। तो गाइस यहाँ पे देखो आ गया यार S W T V connected आ चुका है। तो अभी मैं आपको यार इससे कंट्रोल करके दिखाता हूँ। जैसे कि अभी मैं ऊपर वाले आइकन पे जाता हूँ, यहाँ पे मैं टैप कर देता हूँ ऊपर वाले आइकन पे, तो जो ऐसे कुछ आइकन चेंज हो जाएंगे। यहाँ से हम इसको स्लाइड भी ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो देखो अभी मैं आपको यार यहाँ पे जो अपना सोनी मैक्स है चला के दिखा देता हूँ एग्जाम्पल के तौर पे। तो अभी यहाँ पे हम करते हैं क्लिक, तो देखो यहाँ पे चल चुका है। यहाँ से आप इसकी फुल स्क्रीन कर सकते हो। अभी मैंने यहाँ से इसकी फुल स्क्रीन भी कर दी है। थोड़ा सा नेट कनेक्शन की दिक्कत है, वरना ये बिल्कुल सही चलेगा, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं देगा। अभी भी एक मिनट, हाँ देखो अभी चल गया है। तो अभी यार ईजिली आप इससे इसको यहाँ से जो एग्जिट भी कर सकते हो। तो अभी हम यहाँ से इसको बैक कर देते हैं। तो आप चाहो तो यार फिर आप कोई भी अपने देखो अभी मैंने यहाँ पे यार जो अपना सोनी सोनी टीवी है वो चला दिया, तो आप कुछ भी ईजिली इसमें चला सकते हो। बाकी अगर मैं आपको बात करूँ ना तो थोड़ी बहुत आपको कनेक्टिविटी में दिक्कत आ सकती है। मैं अभी इसको म्यूट कर देता हूँ कॉपीराइट के इशू की वजह से। कनेक्टिविटी में दिक्कत आ सकती है जब आप इससे कनेक्ट करो तो आप अगर आपको ऐसी कुछ दिक्कत आए तो अपने टीवी को भी रीसेट, वो रीसेट कह रहा हूँ यार, रीस्टार्ट कर देना और फ़ोन को भी रीस्टार्ट कर लेना, और फिर ये बिल्कुल ठीक चलेगा। क्योंकि आप अगर आपको फुल स्क्रीन करनी है ना तो फुल स्क्रीन आपको यार मोबाइल से ही हो पाएगी, वैसे नहीं हो पाएगी। तो अगर आप देखो तो यार अपना अभी भी देखो चल ही रहा है ये, तो काफ़ी ज़बरदस्त ऐप है ये। आप इसको ओवरले स्क्रीन पे भी ये चलेगा, बिल्कुल आपको आराम से ये यूज़ देगा। तो अगर आपको यार वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो कर देना लाइक, चैनल कर देना सब्सक्राइब, और ऐसे अमेजिंग वीडियोज़ मैं लाता रहता हूँ। तो यार मेरी वीडियोज़ को थोड़ा सा प्यार दो। So thank you for watching it, I hope you like it.